नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने परिवार Pathshala Railway Exams में। एक ऐसा संस्थान, एक ऐसा यूट्यूब चैनल जो केवल और केवल रेलवे परीक्षाओं की तैयारी कराता है और एक ऐसी तैयारी कराता है जिससे आपका सिलेक्शन कंफर्म हो। बात करते हैं हम लोग जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन का डाउट है बच्चों का, और ये डाउट है PCM ग्रुप वाले बच्चों का। बच्चे जितने भी PCM ग्रुप से यानी टेन प्लस टू से इलेक्ट्रीशियन ट्रेड से पेपर देने वाले हैं ALP टेक्नीशियन का, तो उन बच्चों को सबसे बड़ी कंफ्यूजन आ रही है कि PCM वालों को कौन सी ट्रेड चुननी है, उसके अलावा उनका syllabus क्या होने वाला है, और सबसे बड़ी कंफ्यूजन कि जब CBT 2 का पार्ट बी होगा तो कौन से सब्जेक्ट पूछे जाएंगे, यही सबसे ज़्यादा कंफ्यूजन है। तो इसकी एनालिसिस, इसके एकदम सही टीट आंसर मैं आपके सामने लेके आया हूँ। जो भी बच्चा PCM ग्रुप से ALP टेक्नीशियन का फॉर्म भरेगा, पहली बात तो वो ALP के लिए नहीं, टेक्नीशियन के लिए एलिजिबल है। उसको ठीक उसी तरीके से CBT 1 तो देना ही देना होगा जो कि 75 नंबर का होगा। उसके साथ साथ जब बात CBT 2 की आएगी तो CBT 2 का पार्ट ए बिल्कुल ठीक उसी तरीके से देना होगा जो सबका होगा, और ये पार्ट ए होगा तुम्हारे 100 क्वेश्चन का। बट जब बात करते हैं पार्ट बी की, कि बताइए पार्ट बी में क्या करना होगा, यानी वो 75 क्वेश्चन कहां से आएंगे पार्ट बी वाले, मेन तो यही कंफ्यूजन है। उससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आप टेन प्लस टू से PCM से टेक्नीशियन का फॉर्म भरने वाले हैं तो आपको कौन सी ट्रेड लेनी है, वहां ट्रेड भरने के लिए आता है ना। तो जितने भी PCM वाले हैं वो तीन तरह की ट्रेड चुन सकते हैं। उनमें से सबसे पहली ट्रेड होती है बच्चों इलेक्ट्रीशियन। ये मैंने आपको पिछले 2018 की नोटिस के अनुसार बता रहा हूं। दूसरी जो ट्रेड चुन सकते हैं बच्चों वो चुन सकते हैं वायरमैन, वायरमैन। और तीसरी जो ट्रेड चुन सकते हैं उसका नाम है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक। बच्चों ये तीन ट्रेड तो चुन सकते ही हैं। इसके अलावा बहुत सारे बच्चे अगर ये ट्रेड नहीं चुनना चाहते हैं तो वो अपना पार्ट बी का जो सब्जेक्ट है वो मैथ और फिजिक्स चुन सकते हैं, मैथ और फिजिक्स चुन सकते हैं। इसके अलावा वो ऐसी कोई और ट्रेड नहीं है, ना फिटर ना डीजल मैकेनिक, कुछ नहीं चुन सकते। लेकिन अगर आप इंटर किए हो तो पार्ट बी के लिए आप इन चार ऑप्शन में से किसी एक को चुन सकते हैं, और जिसे आप चुनोगे बस पार्ट बी में उसी का syllabus आपसे पूछा जाएगा। मान लीजिए किसी बच्चे ने इलेक्ट्रीशियन चुना तो पार्ट बी में 75 क्वेश्चन इलेक्ट्रीशियन के मिलेंगे। किसी बच्चे ने चुना वायरमैन तो पार्ट बी में वायरमैन के 75 क्वेश्चन मिलेंगे, और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक के भी फिर 75 क्वेश्चन मिलेंगे। बच्चों ये जो तीन ब्रा, ट्रेड है ना, इनका syllabus लगभग सेम रहता है। तो आप में से कोई भी इन तीन को चुनता है तो syllabus लगभग सेम है। बट ये इतना आसान नहीं होता, क्योंकि जब डिप्लोमा बीटेक वाले इसको पढ़ते हैं, आईटीआई वाले पढ़ते हैं बच्चों, तो ये कह सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा टफ होता है पढ़ने में।
तो ज्यादातर बच्चे क्या करते हैं कि जो इंटर से PCM ग्रुप से फॉर्म भरते हैं वो मैथ और फिजिक्स पढ़ते हैं। अब मैथ और फिजिक्स से तो इसका syllabus तो भाई सबको पता है। बहुत सारे बच्चे मैथ और फिजिक्स पढ़ते हैं तो मैथ और फिजिक्स का क्या syllabus रहता है मैं उसको भी बताता हूँ। उससे पहले आपको मैंने पूरा का पूरा बताया कि syllabus जो है वो आपको मैथ और फिजिक्स का पढ़ना होगा, मैथ और फिजिक्स का। अब मैथ और फिजिक्स के syllabus की अभी हम चर्चा करेंगे कि कौन कौन से syllabus होंगे। मैंने ट्रेड भी बताया कि ये पूरे के पूरे 75 क्वेश्चन का आएगा। मैं फिर से कहता हूं कि आपको इलेक्ट्रीशियन, वायरमैन और इसके अलावा इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक नहीं लेना, नहीं तो विश्वास मानिए 75 में से आपको वो जो 35% लाना ना पास करने के लिए, ये जो 75 में से आपको कितना लाना है पास करने के लिए, 35% अप्रॉक्स 27 नंबर लाने होते हैं पास करने के लिए इसमें, और पासिंग इसकी जरूरी है। तो अगर आपने इन तीन ट्रेडों को चुना तो याद रखिएगा पास करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि इन तीन ट्रेडों के syllabus बड़े होते हैं। लेकिन बात हम लोग करते हैं कि मैथ और फिजिक्स का सर syllabus क्या रहने वाला है और कैसे हम लोग इसको पास करेंगे। पेपर भी मैं भी आपको दिखाने वाला हूं, आप ध्यान से सुनिएगा आगे। इसके बाद पार्ट बी में कौन-कौन से सब्जेक्ट पूछे जाएंगे ये मैंने आपको अभी क्लियर कर दिया कि पार्ट बी में अगर आप मैथ और फिजिक्स लेते हो तो सिर्फ और सिर्फ मैथ और फिजिक्स आएगी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं आएगा। लेकिन जो सीबीटी वन का पार्ट ए है, पार्ट ए है सर, पार्ट ए में क्या आने वाला है? कहना पार्ट ए में बच्चा वही सब चीजें आने वाली है जो आपको सभी को पूछी जाएगी, वही सेम चीज आएगी पार्ट ए में। तो पार्ट ए में आपको पता है कि सबसे पहला जो सब्जेक्ट है वो basic science and engineering, basic science and drawing लिख देते हैं। ओके बच्चों, ये 40 नंबर का आना है, सबको पता है, इसमें फिजिक्स भी आएगी। इसके अलावा मैथ आएगा, मैथ के अलावा रीजनिंग आएगा, और रीजनिंग के अलावा कह सकते हो जो अगला सब्जेक्ट होगा वो सब्जेक्ट होगा तुम्हारा जीए और कह सकते हो सीए, पार्ट ए का। तो ये पार्ट ए सबका कॉमन है, लेकिन पार्ट बी में आपको जो सब्जेक्ट पूछे जाएंगे बच्चों वो पूछे जाएंगे हमारे कौन से, मैथ और फिजिक्स। अब मैथ और फिजिक्स का क्या क्या syllabus रहता है, ये कंप्लीट syllabus है, मैं syllabus की बात कर रहा था ना पहले। तो मैथ का अगर syllabus पूछा जाए तो ये पूरा का पूरा सीबीएसई पैटर्न पे है, वो भी 10+2 का। मैथ में अगर मैं टॉपिक के नाम पढ़ूं तो कौन कौन से टॉपिक है, तो कहना नंबर सिस्टम हो गया, रैशनल इरेशनल नंबर, बॉडमास हो गया, linear equation, arithmetic progression, Pythagoras प्रमेय, इसके अलावा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री और बच्चों सर्किल। इसके अलावा कह सकते हो सरफेस एरिया हो गया, statistics and probability, polynomial, quadratic equation, इसके अलावा सिमिलर ट्रायंगल और कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री, त्रिकोणमिति और हाइट एंड डिस्टेंस। ये आपका मैथ आएगा। 75 क्वेश्चन में से लगभग 35 से 40 क्वेश्चन आपको मैथ को देखने को मिलेंगे, लगभग 35 से 40। ऐसा इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया है कि कितने हैं। ये रहा आपका फिजिक्स का syllabus जो 75 क्वेश्चन में पूछा जाएगा।
तो 75 क्वेश्चन में आप देखिए, ये रहा हमारा kinematics, force and laws of motion, gravitation हो गया, वर्क पावर और एनर्जी, साउंड, इसके अलावा current, electricity, magnetism, reflection and refraction. बच्चों ये वाला पेपर, ये वाला पार्ट, पार्ट ए में नहीं आएगा, बेसिक साइंस में लाइट नहीं है, लेकिन ये पार्ट बी में पूछा जा सकता है। इसके अलावा dispersion of light, human light, यानी ज्यादातर चीजें जो है देखो लाइट के बारे में, लाइट के तो चार चैप्टर है। तो बच्चों ये फिजिक्स का सिलेबस है, ये भी 35 से 40 आएगा और ध्यान रखना दोनों को मिला के अप्रॉक्स 75 क्वेश्चन का पेपर बनाया जाएगा, ठीक है। तो आई होप आपके सारे डाउट दूर हो गए होंगे। मैं आप लोगों को पेपर भी दिखा देता हूं, आप थोड़ा जूम करके देखिए इसको। ये फिजिक्स एंड मैथ ट्रेड के लिए पार्ट ए और पार्ट कह सकते हो एग्जाम ट्रेड का पेपर है, है ना। तो आप इसमें देखिए जो एक से शुरुआत है नंबरिंग, ये पार्ट ए है। तो पार्ट ए में उसी तरीके से देखो ये रीजनिंग के क्वेश्चन आया है, है ये तुम्हारा जीके जीएस का क्वेश्चन आया है, ये तुम्हारा मैथ का थोड़ा बहुत क्वेश्चन है, ओके। इसके अलावा पार्ट ए में सब कुछ वही रहने वाला है जो मैंने आपको सिलेबस बताया। ये देखिए ये अर्थमेटिक मैथ का है, इसके अलावा ये तुम्हारा बेसिक साइंस का क्वेश्चन है, ये तुम्हारा जीके जीएस का क्वेश्चन है, है ना। अब मैं आपको डायरेक्ट जो है पार्ट बी दिखाता हूँ कि पार्ट बी में 75 क्वेश्चन में फिजिक्स कितनी आ रही है और फिजिक्स के अलावा जो है मैथ कितनी आ रही है, जरा ध्यान से देखिएगा सब लोग। इसके अलावा ये हम लोग पहुंच चुके हैं, ये सारे क्वेश्चन पार्ट ए के हैं। थोड़ा मैं और स्पीड बढ़ाता हूँ, ये देखिए 87 क्वेश्चन हो गया, इसके अलावा 92 हो गया, आ, ये लीजिए। अब हम लोग पहुंच चुके हैं पूरी तरीके से 100 क्वेश्चन में। ये देखिए यहां से शुरू हुआ, ये देखिए, तो आप देख पा रहे हैं ना। अब यहां से शुरू हुए फिजिक्स मैथ का पहला क्वेश्चन, अवतल दर्पण का न्यूमेरिकल है, आप देख लो पहले, अरे फिजिक्स का पार्ट है ना, है। ये देखिए ये तुम्हारा प्रोबेबिलिटी का क्वेश्चन है। इसके अलावा कह सकते हो और देखिए ये तुम्हारा कॉम्प्लेक्स नंबर है, ये देखिए ये तुम्हारा आपका हाइट एंड डिस्टेंस हो गया, ये ज्योमेट्री का क्वेश्चन हो गया, है ना, ये मैथ हो गई। अच्छा मैथ का थोड़ा सा पोर्शन मुझे ज्यादा दिखाई दे रहा है शुरू में, ये फिजिक्स का क्वेश्चन हो गया। तो आप देखिए फिजिक्स का आ गया, फिर फिजिक्स आ गया, फिर आपका फिजिक्स आ गया। तो आप देख पा रहे हैं ना कि जो पार्ट बी है, अगर उसमें आप मैथ और फिजिक्स वाली ट्रेड लेते हैं तो पार्ट बी में सिर्फ मैथ और फिजिक्स आएगी, इसके अलावा और कुछ भी नहीं आएगा। लेकिन पार्ट ए तो सबका कॉमन है। तो बच्चों इलेक्ट्रीशियन ट्रेड और वायरमैन ट्रेड, आप लोग ये ट्रेड मत लीजिएगा, वो वाली ट्रेड थोड़ा सा पढ़ने में समझने में कठिन होती है, आपको टाइम ज़्यादा लगेगा। लेकिन इंटर वाले जितने बच्चे हैं वो इस तरह के क्वेश्चन सॉल्व करके आते हैं और इसलिए उनको ये देखो बल का विमी सूत्र कितना आसान है। तो 75 में से 27 क्वेश्चन इसमें तुम बड़े आराम से सही कर दोगे, 27 नंबर ले आओगे। लेकिन अगर धोखे से भी तुमने दो ट्रेड से भी तुमने ये वाली ट्रेड को चुन लिया, डेट मीन्स आपने अगर ये वाली ट्रेड चुन लिया, कौन वाली ट्रेड, तो आपने ये चुन लिया ऊपर वाली तीन, यानी इलेक्ट्रीशियन, वायरमैन और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक, तो फिर आपको पढ़ने में तकलीफ हो जाएगी। बात करते हैं कि अगर आपको फिजिक्स का ये कंप्लीट सिलेबस पढ़ाना है सर, तो आप तैयारी कैसे कर सकते हो, चाहे वो मैथ का कंप्लीट सिलेबस हो या फिर ये फिजिक्स का कंप्लीट सिलेबस हो। अगर आप इंटर से PCM ग्रुप से फॉर्म भरना चाहते हो तो इसकी कंप्लीट तैयारी हम लोग अपने एप्लीकेशन पे भी कराते हैं। एप्लीकेशन का सब लोग का नाम नोट करना है और प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिएगा इसको, माई पाठशाला, प्ले स्टोर पे जाइए, डाउनलोड कीजिए। यहाँ पर आपको CBT 1 का कंप्लीट कोर्स मिलेगा, उसके अलावा आपको CBT 1 प्लस CBT 2 का कंप्लीट कोर्स मिलेगा। बच्चों इसमें ये जो इंटर वाला 10+2 का आपका फिजिक्स और मैथ है, 10+2 वाला फिजिक्स और मैथ है, इसका भी आपको कंप्लीट कोर्स मिलेगा। ओके, तो जाइए माई पाठशाला का एप्लीकेशन डाउनलोड करके आप इस बैच को परचेज कर सकते हैं, ले सकते हैं। अभी अभी फाउंडेशन बैच शुरू हुआ है, एकदम न्यू बैच है। किसी तरह का कोई डाउट आता है तो मैं एक दो नंबर लिख देता हूँ, तिरसठ तिरानवे एक सौ पच्चीस सात सौ साठ सात सौ साठ। इसके अलावा अगला एक नंबर और लिख देता हूँ, छियानवे छियानवे एक सौ दो चार सौ ग्यारह। तो बच्चों इन दोनों नंबर पे आप कॉल करके भी इस बैच को ले सकते हो। मैं फिर से बता दूं, तैयारी अभी से कीजिए, बहुत जल्द फॉर्म आने वाला है और फॉर्म आने के बाद तैयारी नहीं होती, फॉर्म आने से पहले। दूसरी बात, अगर किसी बच्चों का अभी भी डाउट रहता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा, मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा ताकि आपका वो भी डाउट दूर हो सके। Thank you very much.